पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि Court में क्या समस्याएँ हैं और इसका उपाय जूरी सिस्टम क्या होता है। जूरी सिस्टम में जज के बदले 15 से 20 क्रम रहित तरीके से चुने गए नागरिक फैसला करते हैं जज के बजाय। इस चर्चा में यदि आपको कुछ समझ नहीं आए तो वीडियो या ऑडियो को रोककर फिर से सुनें। अब हम देखते हैं कि जज सिस्टम में भाई भतीजेवाद अथवा परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद तेज़ी से कैसे बढ़ जाते हैं। ज़िले के एक जज का कार्यकाल तीन से चार वर्षों का होता है। यह वकीलों और संगठित अपराधियों के लिए सौदा करने के उद्देश्य से जजों के संबंधियों से संपर्क कायम करने के लिए एक लंबा समय है। कई Court परिसरों में दो या दो से अधिक जज गठबंधन बना लेते हैं। जज क, जज ख के रिश्तेदार वकीलों का पक्ष लेता है और जज ख, जज क के रिश्तेदार वकीलों का पक्ष लेता है। इसे ही हम परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद कहते हैं। जज सिस्टम में भाई भतीजेवाद या रिश्तेदारों के प्रति तरफदारी समाप्त करने के लिए किसी जज के रिश्तेदार को उस जज के Court में वकालत करने पर प्रतिबंध है। अब प्रमुख बुद्धिजीवी लोग ज़ोर देते हैं कि हमें यह मान लेना चाहिए कि इस प्रतिबंध से हमारे Court में भाई भतीजेवाद की संभावना ही समाप्त हो जाती है। देखिए, इस प्रतिबंध से कोई अंतर नहीं पड़ता है। आज तक जितने भी नामी बुद्धिजीवियों से मैं मिला हूँ, वे सभी Court में परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद की समस्या पर चर्चा करने तक का विरोध करते हैं। और आज तक जूरी सिस्टम ही Court में परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद का एकमात्र जाना हुआ समाधान है। यह परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद इतना बढ़ चुका है कि अपराधी और उद्योगपति केवल एक आध रिश्तेदार वकील से संपर्क रखते हैं और सभी फैसले अपने पक्ष में लेते रहते हैं और आम आदमी तो Court में पिसता ही रहता है। परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद ही वह महत्वपूर्ण कारण है कि क्यों सेस जैसे कानून हाई Court, सुप्रीम Court में रद्द नहीं किए जा सके हैं। जूरी सिस्टम में भाई भतीजेवाद और परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद जूरी सिस्टम की बनावट ऐसे होने से असंभव है। यह लिखित परीक्षा के आधार पर भर्ती किए जाने के समान है, जिसमें भाई भतीजेवाद से ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता है।
जूरी सिस्टम में 15 से 20 जूरी मंडल के सदस्यों को पाँच लाख से लेकर 100 करोड़ तक की जनसंख्या में से चुना जाता है। क्योंकि इन जूरी मंडल के सदस्यों के पास केवल एक ही मुकदमा होता है, इसलिए निन्यानवे प्रतिशत मुकदमे केवल पाँच से पंद्रह दिनों में ही समाप्त हो जाते हैं। इसलिए पहले तो ऐसे होने की संभावना ना के बराबर है कि कोई वकील इस दुनिया में मौजूद हो जो इन बारह जूरी मंडल के सदस्यों का रिश्तेदार हो अथवा इनमें से छह अथवा यहाँ तक कि इनमें से किन्हीं दो के भी रिश्तेदार निकले और उन्हें पंद्रह दिनों के भीतर ही खोज निकालना इस कार्य को और अधिक कठिन बना देता है। यदि सोचे तो परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद जूरी सिस्टम में असंभव है, क्योंकि इसके लिए जूरी क के बारह जूरी मंडल के सदस्यों और जूरी ख के बारह अन्य जूरी मंडल के सदस्यों को मिली भगत बनाना होगा। मतलब जूरी क को जूरी ख के रिश्तेदार वकीलों का पक्ष लेना होगा और जूरी ख को उन वकीलों का पक्ष लेना होगा जिनके रिश्तेदार जूरी क में हैं। वकीलों के ऐसे जोड़े और जूरी सदस्यों के जोड़े ढूंढना और पाँच से पंद्रह दिनों के भीतर सौदा कर पाना गणित के हिसाब से असंभव है। दूसरे शब्दों में, जहाँ जज सिस्टम में भाई भतीजेवाद और परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद बहुत ज़्यादा है, वहीं जूरी सिस्टम भाई भतीजेवाद और परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद से मुक्त है। अभी बात करते हैं कि कैसे परस्पर या आपसी भाई भतीजेवाद के कारण जज प्रणाली या सिस्टम में पेशेवर अपराध बढ़ते हैं। एक विशेष प्रकार के अपराध पर विचार कीजिए। एक सड़क छाप अपराधी, आमतौर पर जिसे भाई या दादा कहा जाता है, या कोई भी पेशेवर अपराधी जो खुलेआम और निडर होकर छोटे दुकानदारों से उन्हें सुरक्षित छोड़ देने के बदले हर महीने पैसा वसूली करता है। अमेरिका या यूरोप में भी अधिक अपराध वाले स्थान मौजूद हैं, लेकिन कहीं भी कोई व्यक्ति दुकानदारों से खुलेआम पैसे वसूलते नहीं दिखता है। भारत में पेशेवर अपराधी के बहुत ज़्यादा होने का और पश्चिमी देशों में ऐसा बहुत कम दिखने का कारण है कि भारत में जज सिस्टम अपनाई गई है, जबकि पश्चिमी देशों में जूरी सिस्टम अपनाई गई है। जज सिस्टम भारत के कोर्ट को मिलीभगत वाला बना देता है, जबकि पश्चिमी अदालतों में जूरी सिस्टम ने मिलीभगत की स्थिति को बहुत ही कम कर दिया है।
आइए देखें कि कैसे जूरी सिस्टम पश्चिमी देशों के कोर्ट में मिलीभगत को कम करता है। 50 से 100 अपराधियों वाले एक अपराधी गैंग के एक मध्यम स्तरीय पेशेवर अपराधी पर विचार कीजिए। वह पाँच से दस क्षेत्रों में अपराध कार्य चला रहा है। अब अपने अपराध को जारी रखने के लिए उसे और उसके गैंग के सदस्यों को अनेक विधायकों, सांसदों, Police अधिकारियों, अन्य अधिकारियों, सरकारी वकीलों और जजों को मासिक घूस देने की ज़रूरत पड़ती है और उसे वकीलों, भाड़े के गुंडे आदि को समय समय पर भाड़े पर लेने के लिए भी पैसे की ज़रूरत पड़ती है। इन सभी कार्यों के लिए उन्हें हर महीने लाखों रुपए की बंधी बंधाई लागत आती है। अब ऐसे पेशेवर अपराधियों को हमेशा ऐसे पाँच से दस शिकार नहीं मिल सकते जिससे उसकी सभी लागतों की भरपाई हो सके और हर महीने उसे लाभ मिल सके। इसलिए लगभग हमेशा ही पेशेवर अपराधियों के गैंग को हर महीने सैकड़ों शिकार पर अत्याचार करना पड़ता है। मतलब एक कैरियर अपराधी और उसके गैंग के सदस्यों को हर महीने सैकड़ों अपराध करने पड़ते हैं। इतने अधिक अपराधों के शिकार लोगों में से लगभग 20 से 30 लोग ही कोर्ट में शिकायत दर्ज कराएँगे। इससे लगभग 300 से 400 कोर्ट के मुकदमे हर साल बन जाते हैं एक आम गैंग के खिलाफ। अब यहीं पर पेशेवर अपराधियों से निपटने में जज सिस्टम और जूरी सिस्टम का अंतर सामने आता है। अभी जूरी सिस्टम और जज सिस्टम में पेशेवर मुजरिमों की स्थिति की तुलना करते हैं। जज सिस्टम में मान लीजिए किसी गैंग के खिलाफ चार से पाँच वर्षों में लगभग हज़ार मुकदमे दर्ज हुए। ये सभी मामले केवल पाँच से दस जजों के पास ही जाएँगे। इस प्रकार मामलों में देरी करवाकर गवाहों को तोड़ने या खरीदने अथवा तत्काल छुटकारे के लिए गैंग नेता को केवल पाँच से दस जजों से साठगांठ या मिलीभगत बनाना पड़ेगा। यदि गैंग मालिक पाँच से दस जजों के साथ मिलीभगत कायम करने में किसी तरह कामयाब हो जाता है तो वह निन्यानवे प्रतिशत मुकदमों में रिहाई या विलंब कराने में सफल हो सकता है। जूरी सिस्टम में हर मुकदमा 15 से 20 अलग अलग जूरी मंडल के सदस्यों के पास जाता है, जो जिला, राज्य और राष्ट्रीय से क्रम रहित या अंधाधुंध तरीके से चुने गए होते हैं। इस प्रकार ये हज़ार मुकदमों के लिए पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार जूरी सदस्य ज़िले, राज्य या राष्ट्र में से चुने जाएँगे।
जूरी सिस्टम में लंबा विलंब शायद ही कभी होता है और हर एक जूरी सदस्य को केवल एक ही मुकदमा दिया जाता है। 11 बजे सुबह से लेकर 4 बजे शाम तक एक जूरी मंडल के पास सुनवाई के लिए एक ही मुकदमा होता है और ज़्यादातर अगली तारीख अगले दिन की ही होती है। और इसमें गैंग मालिक को बीस हज़ार जूरी मंडल के सदस्यों के साथ मिलीभगत बनानी पड़ेगी। इसलिए पाँच वर्षों में हज़ार मुकदमों में रिहाई प्राप्त करने के लिए गैंग नेता को बीस हज़ार जूरी मंडल के सदस्यों के साथ मिलीभगत कायम करने की ज़रूरत पड़ेगी। इस प्रकार जूरी सिस्टम में 10 प्रतिशत से 20 प्रतिशत मुकदमों में भी रिहाई करवा पाना असंभव ही है। दूसरे शब्दों में, भारत के कोर्ट में बड़ी संख्या में मुकदमे कुछ ही लोगों, अर्थात जजों द्वारा सुलझाए जाते हैं। इसलिए पेशेवर अपराधियों ने जजों के साथ मिली भगत बना ली है और वे आज़ादी से आपराधिक काम करते रहते हैं। जबकि पश्चिमी देश बहुत अधिक लोगों का उपयोग मुकदमों को सुलझाने में करते हैं, जिससे काफ़ी अधिक संख्या में मुकदमों में सांठगांठ या मिलीभगत कायम करना असंभव होने की हद तक कठिन हो जाता है। इसीलिए पश्चिम देशों में पेशेवर अपराध जैसे जबरन वसूली समाप्त हो गए हैं। अब हम जज वकील की सांठगांठ या मिलीभगत और जूरी वकील की सांठगांठ या मिलीभगत की बात करते हैं। भारत के कोर्ट जज वकील की सांठगांठ या मिलीभगत से भरे पड़े हैं। जजों और संबंधी वकीलों के बीच की मिलीभगत अब अपवाद के स्थान पर कानून ही बन गया है। लेकिन इससे हटकर भी कई जजों की मिलीभगत वैसे वकीलों से भी रहती है जो उनके रिश्तेदार नहीं होते हैं। यह जज वकील सांठगांठ कैसे पैदा होती है? पश्चिमी देशों के कोर्ट में किसी ने भी कभी जूरी वकील की सांठगांठ नहीं देखी है। इसका कारण बनावटी ढांचा है, ना कि संस्कार। मान लीजिए पाँच वरिष्ठ वकीलों के साथ बीस जूनियर या छोटे वकील हैं जो उनके लिए काम करते हैं। मान लीजिए ये लोग साथ मिलकर किसी ज़िले में लगभग हज़ार मुकदमे चार वर्ष की अवधि में लेते हैं। इनमें से ज़्यादातर मामलों के लिए उस ज़िले में लगभग 20 जज तैनात किए जाते हैं। फिर तीन से छः महीनों के भीतर ये पाँच वकील इन 10 से 20 जजों के साथ सांठगांठ या मिलीभगत बना सकते हैं। अब यदि जूरी सिस्टम लागू है तो ये मुकदमे एक वर्ष में बीस हज़ार जूरी मंडल के सदस्यों के पास जाएँगे। इनमें से दो प्रतिशत के साथ भी ऐसे सांठगांठ या मिलीभगत बनाने का समय नहीं होगा, क्योंकि एक मामला पंद्रह से बीस दिनों में ही समाप्त हो जाएगा।
जब किसी मुकदमे की सुनवाई के दौरान कोई वकील किसी जज के साथ सांठगांठ बना लेता है तो उस जज का साथ उस वकील के लिए उन सभी मामलों में निश्चित ही उपयोगी साबित होगा जो मामले उस जज के सामने आएँगे। लेकिन जूरी सिस्टम में यदि कोई वकील किसी मामले की सुनवाई के दौरान 20 जूरी सदस्यों में से 15 के साथ भी किसी प्रकार मिलीभगत कायम कर लेता है तो इन जूरी मंडल के सदस्य के साथ उसकी ये मिलीभगत उस वकील के अन्य सभी मुकदमों में बिल्कुल भी काम नहीं आएगी, क्योंकि हर एक सुनवाई के बाद जूरी मंडल के सदस्य बदल जाया करेंगे। अब देखते हैं कि कैसे जूरी प्रणाली सिस्टम में भ्रष्टाचार कम हो जाता है। जज सिस्टम में ज़्यादातर भ्रष्टाचार संगठन वाले अपराधियों अथवा बड़े कॉरपोरेट लोगों के ज़रिए होता है, जिनके किसी भी राज्य में उनके खिलाफ सैकड़ों मुकदमे होते हैं। ये मुकदमे निचली अदालतों में 100 से 300 जजों के पास जाते हैं। इसीलिए बड़े बड़े अपराधी और कॉरपोरेट या फैक्ट्री के मालिक 15 से 50 ऐसे वकीलों के साथ सांठगांठ बना लेते हैं, जो या तो इन जजों के नज़दीकी रिश्तेदार होते हैं या किसी अन्य प्रकार से इन जजों के साथ संबंध होते हैं। अब जूरी सिस्टम में ये सैकड़ों मामले हज़ारों जूरी मंडल के सदस्यों के पास जाएँगे। उदाहरण, यदि किसी गैंग मालिक और उसके गैंग के सदस्यों के खिलाफ किसी राज्य में 100 मामले हैं तो ये मामले 2000 जूरी मंडल के सदस्यों के पास जाएँगे। एक राष्ट्रीय स्तरीय कॉरपोरेट या फैक्ट्री मालिक के खिलाफ भारत भर में वर्ष में हज़ार मुकदमे होंगे और उन्हें भारत भर में एक वर्ष में बीस हज़ार जूरी मंडल के सदस्यों से लड़ाई लड़नी होगी। कोई भी गैंग मालिक अथवा कंपनी इतने ज़्यादा नागरिकों को घूस देने में सफल नहीं हो सकते हैं, इसीलिए वे ऐसा करने का प्रयास छोड़ देंगे। भारतीय सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज Police सेवकों के तुलना में 10 से 100 गुना ज़्यादा भ्रष्ट हैं। केवल यातायात Police वाले का भ्रष्टाचार जनसाधारण को दिखता है, जबकि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों का भ्रष्टाचार दिखता नहीं है। और ऊपर से कोर्ट की मानहानि द्वारा जज किसी को भी बंदी बना लेते हैं जो उन पर आरोप लगाते हैं, आरोप सही भी हो तो भी। इसके अलावा जज सिस्टम में एक जज को रिश्वत देने के बाद उस जज को अपना वायदा पूरा करना पड़ता है, नहीं तो उसे फिर से रिश्वत नहीं मिलेगी।
जूरी सिस्टम में जूरी मंडल के सदस्य प्रत्येक मामले के साथ ही बदल जाते हैं और फिर उस जूरी मंडल का कोई सदस्य अगले कई वर्षों तक जूरी में वापस नहीं आ सकता है। इसीलिए रिश्वत देने के लिए यह निश्चित नहीं होता कि जूरी मंडल का वह सदस्य अपना वायदा पूरा करेगा। और बहुत बार अपराधियों के खिलाफ नफरत होने के कारण जूरी मंडल का सदस्य रिश्वत ले लेने के बावजूद भी किसी अपराधी को सजा दे ही देगा, क्योंकि रिश्वत लेने के बाद भी उसके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं होता है। अब देखें कि कैसे जूरी सिस्टम में Police और प्रशासन में भ्रष्टाचार कम हो जाता है। ज़्यादातर Police वाले और अधिकारी वर्षों से सेवा में होने के कारण जजों के संपर्क में आ जाते हैं। लगभग हर Police वाला और अधिकारी यह जानता है कि किसी जज की अदालत में उसके खिलाफ कोई मुकदमा होने पर उस जज के किस रिश्तेदार वकील से संपर्क करना होगा और उनके वर्षों के मिलीभगत और संबंध होते हैं। वह रिश्तेदार वकील Police वालों और जजों से मिलने वाली उपकार या फायदों के बदले उपकार या फायदा देने का व्यापार करता है और इसलिए Police वाले और अधिकारी अपने ऊपर किए गए मुकदमों से आसानी से बच निकलते हैं। लेकिन जूरी सिस्टम में Police वालों और अधिकारियों को उन जूरी मंडल के सदस्यों के खिलाफ लड़ना होता है जो भ्रष्ट Police वालों और अधिकारियों से नाराज़ होते हैं और उनका इन हज़ारों जूरी मंडल के सदस्यों के साथ कोई मिलीभगत भी नहीं होती। इसीलिए जूरी सिस्टम में इस बात की संभावना अधिक होती है कि भ्रष्ट Police वालों और अधिकारियों को सजा मिलेगी। यही कारण है कि जूरी सिस्टम आने से Police, राजस्व, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि विभागों में भ्रष्टाचार कम हो जाता है। अब देखते हैं कि किन देशों में जूरी सिस्टम है। ऐसे लगभग पंद्रह बड़े देश हैं जहाँ जूरी सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। Canada, America, England, France, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Germany, Spain, Portugal, Italy, Hong Kong, Australia और न्यूजीलैंड। तीन अन्य देश भी इस सूची में जोड़े गए हैं। रूस के लगभग 25 प्रतिशत जिलों में अब जूरी सिस्टम का प्रयोग किया जाने लगा है और चीन और जापान ने भी अब जूरी सिस्टम शुरू कर दिया है। और लगभग 90 देशों में जज सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। जज सिस्टम का प्रयोग करने वाले हर देश के Court भ्रष्ट हैं, Police वाले भ्रष्ट हैं और नेता भी भ्रष्ट हैं।
सिंगापुर, दक्षिण कोरिया, ताइवान और इसराइल ऐसे चार अपवाद वाले देश हैं जहाँ भ्रष्टाचार कुछ कम है, अन्य स्थानीय कारणों की वजह से, लेकिन फिर भी जूरी सिस्टम वाले पंद्रह देशों से उनमें बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार है। रूस, चीन और जापान को भी अपने यहाँ की अदालतों में भ्रष्टाचार और भाई भतीजेवाद की समस्या के कारण जूरी सिस्टम लागू करना पड़ा था और दक्षिण कोरिया ने भी अप्रैल 2008 में ऐसे ही किया। दूसरे शब्दों में, यदि कोई भी ऐसी चीज़ है जो शत प्रतिशत आपसी संबंध दर्शाती है तो वह यह है कि जूरी सिस्टम में हमेशा भ्रष्टाचार में कमी आती जाती है और जज सिस्टम में भ्रष्टाचार और भाई भतीजेवाद हमेशा ही बढ़ता रहता है। आगे की चर्चा हम अगले वीडियो पार्ट तीन में करेंगे।
তোমার সুর মোদের সুর।
সৃষ্টি করু কই কসুর তোমার সুর মোদের সুর। সৃষ্টি করু কই কসুর সৃষ্টি হোক ঐকতান। ତୁମ ମୋର ସ୍ୱରର ମିଳନ ସୃଷ୍ଟି କରି ଚାଲୁ ଐକ୍ୟତାନ। મળે સુર જો તારો મારો બને આપણો સુર નિરાળો. माझ्या तुमच्या जुळता तारा मधुर सुरांच्या बरसती धारा.